नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज रात के बाद इन पांच राशियों के पास खुद आने वाली है मां लक्ष्मी। दोस्तों, नौ ग्रहों में सबसे शुभ ग्रह माने जाने वाले देवगुरु बृहस्पति आज रात अस्त होने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि देवगुरु बृहस्पति के अस्त होने की आज रात से यानी कि 18 फरवरी से लेकर 20 मार्च तक रहेंगे, यानी कि देवगुरु बृहस्पति अगले 31 दिनों के लिए अस्त अवस्था में ही रहेंगे। दोस्तों, खास बात यह है कि आज शुक्रवार का दिन है और शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन कहलाता है। ऐसे में दोस्तों, इस दिन इतने बड़े ग्रह का चाल परिवर्तन करना काफी ज्यादा शुभ और फलदायी माना जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि जब भी कोई ग्रह उदय या अस्त होता है तो इसका हर एक राशि पर शुभ और अशुभ प्रभाव पड़ता है। किसी किसी पर इसका बहुत अधिक शुभ प्रभाव पड़ता है तो किसी पर इसका अशुभ प्रभाव और नकारात्मक असर भी देखने को मिलता है। ऐसे में दोस्तों, इस बार देवगुरु बृहस्पति का अस्त होने की वजह से कुछ विशेष राशि वालों की जिंदगी अब बदलने वाली है। इन राशि वाले लोगों के ऊपर माता लक्ष्मी जी इन राशि वालों की किस्मत बदलने वाली हैं। साथ ही साथ इनके ऊपर महालक्ष्मी जी का आशीर्वाद ही अब बनने वाला है। मां लक्ष्मी कृपा से अब इनका भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। मां लक्ष्मी जी की कृपा से इन राशि वालों की जिंदगी में अब खुशियां आएंगी। साथ ही साथ इन लोगों के सभी कष्ट आज रात के बाद माता लक्ष्मी जी स्वयं दूर करेंगी। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी है, इन्हें क्या लाभ होगा, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है वो है मेष राशि। जी हाँ, बताना चाहेंगे कि इस राशि वालों के, के लिए यह समय काफी शुभ साबित होगा। माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा दृष्टि बनी रहेगी। आज रात के बाद अब इनकी किस्मत चमकने वाली है। माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा बनी रहेगी। बिजनेस व्यापार करते हैं, कारोबार करते हैं तो अपार धन का लाभ होगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। साथ ही लॉटरी सट्टा में भाग आजमाएंगे तो जबरदस्त लाभ होगा। माता लक्ष्मी कदम आज रात के बाद पड़ने वाले हैं। जी हाँ, बता दें कि इस विशेष परिवर्तन की वजह से, इस चाल के कारण ग्रहों के विशेष राजयोग और धनयोग के बनने से माता लक्ष्मी जी काफी प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं, जिसकी वजह से आज रात के बाद अब इस राशि की किस्मत चमकाएंगे। जी हाँ, बता दें कि वैवाहिक जीवन इनका काफी सुखमय रहेगा और अविवाहित जातकों के लिए नए रिश्ते आएंगे।
घर परिवार की स्थितियाँ काफ़ी अच्छी रहेगी। अब अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है दोस्तों बता दे, वो है यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि की जात को बताना चाहेंगे कि आज रात के बाद अब आपकी लॉटरी लगने वाली है, अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। माता लक्ष्मी कदम आज रात के बाद आपके घर में पड़ने वाले हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा की वजह से अब आपके ज़िंदगी में एक नई चमक देखने को मिलेगी, एक नए सुधार देखने को मिलेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक स्तर पर आपका बोलबाला रहेगा, आपका कद बढ़ेगा। आप जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे, माता लक्ष्मी की कृपा से वो सही साबित होगा। आपके द्वारा लिया गया डिसीज़न काफ़ी तारीफ़ के योग्य होगा। बता दें कि प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी तो वहीं संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। जीवन साथी से अच्छे संबंध होंगे और मधुर संबंध रहेंगे। संतान की कामयाबी और तरक्की से आपका समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। प्रेम संबंधों में भी मजबूती आएगी, प्रगाढ़ता आएगी। बता दें कि स्टूडेंट पढ़ाई लिखाई पर इसमें अपनी फोकस बना के रखेंगे। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्तों बता दे, वो है यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि की आपको बताना चाहेंगे कि आज रात के बाद माता लक्ष्मी की असीम कृपा दृष्टि आपके ऊपर रहेगी। जी हाँ, अब माता लक्ष्मी जी के कदम खुद आपके घर में पड़ने वाले हैं, जिसकी वजह से अब आपके जीवन में एक नए उम्मीद जो बनाए बैठे थे वो उम्मीद पूरी होगी। नए बिज़नेस व्यापार की शुरुआत करेंगे, रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। साथ ही साथ साझेदारी में किए गए बिज़नेस व्यापार से आपको अच्छा खासा धन लाभ की प्राप्ति होगी। बैंक से लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। बता दें कि नई जॉब लगने से आपके घर में खुशियाँ छाई रहेंगी और अगर पहले से नौकरी करते हैं तो सैलरी में वृद्धि होगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी। किसी बड़ी कंपनी से आपको जॉब के लिए ऑफर आएगा, मल्टीनेशनल कंपनी से आपको ऑफर आ सकता है। साथ ही सरकारी क्षेत्र से भी आपको जॉब के लिए ऑफर आ सकता है। बता दें कि कई क्षेत्रों में आपको कामयाबी मिलेगी, कई क्षेत्रों में आपको उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला करेंगे, सही साबित होगा। सामाजिक क्षेत्र में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, राजनीतिक क्षेत्र से भी लगाव जुड़ाव बना रहेगा। माता लक्ष्मी कृपा से आज रात के बाद अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। बता दें कि आप जिन योजनाओं की शुरुआत करेंगे, उन योजनाओं में माता लक्ष्मी कृपा से विशेषकर लाभ ही लाभ देखने को मिलेगा। बता दें कि इसमें अपने घर परिवार की महत्वपूर्ण चीजों की खरीदारी करेंगे, सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि है दोस्तों बता दे, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। जी हाँ, मिथुन राशि के को अब आपकी किस्मत आपकी किस्मत माता लक्ष्मी जी चमकाने वाली हैं। दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होगी। अब आपके जीवन में एक नया चमक देखने को मिलेगा। आप जिन योजनाओं का लाभ लेना चाहते हैं तो माता लक्ष्मी जी का नाम लेकर ही उन योजनाओं की शुरुआत करें तो आपको विशेष कर लाभ होगा। बता दें कि पढ़ाई लिखाई पर आप काफ़ी फोकस बना के रखेंगे। स्वास्थ्य का स्वास्थ्य में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य आपका उत्तम रहेगा। माता लक्ष्मी कृपा से सामाजिक दृष्टि से आप काफ़ी लोकप्रियता हासिल करेंगे। लोगों के बीच उठना बैठना रहेगा। विदेश की यात्राएँ करेंगे। विदेश में नए बिज़नेस, व्यापार और कारोबार करने का महत्वपूर्ण मौका मिलेगा। विदेश में जाके अब आपको एक अच्छे अवसर मिलेंगे। नई जॉब लग सकती है। मान सम्मान की वृद्धि होगी। नए कार्यों की शुरुआत करेंगे। पुराने ठप्प पड़ गए थे जो कार्य, उन्हें फिर से शुरुआत करेंगे। बिज़नेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी। माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपके सारे काम बनते चले जाएँगे। सारे दुख तकलीफ़ अब कष्ट दूर होंगे। माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपको नए नए लाभ देखने को मिलेंगे। बता दें कि घर परिवार में सबका सहयोग प्राप्त होगा और अविवाहित जातकों के लिए नए रिश्ते आएँगे, शादी विवाह का ऑफ़र आएगा और शुभ मंगल कार्य होंगे। धर्म कर्म के कार्य आपके घर में होते चले जाएँगे। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है, अंतिम वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बताना चाहेंगे कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। माता लक्ष्मी जी कदम आज रात के बाद आपके घर में पड़ने वाले हैं। अब आपके पास खुद माता लक्ष्मी जी पधारने वाली हैं। जी हाँ, माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपके जीवन में नए नए आयाम देखने को मिलेंगे। नई कामयाबी आपको हासिल होगी। जिन कार्यों को लेकर काफ़ी चिंतित थे, अब माता लक्ष्मी के कृपा से उन कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। बता दें कि आप महत्वपूर्ण लाभ कमाते नज़र आएँगे। इसमें आपको बैंक बैलेंस बढ़ेगा, बैंक के क्षेत्र से भी आपको लाभ होगा और धन इनकम आय में वृद्धि होगी, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। बता दें कि इसमें आप पढ़ाई लिखाई पर काफ़ी फोकस रहेगा, प्रतियोगी परीक्षा और इंटरव्यू में आपको लाभ होगा। कंपटीशन की तैयारी में जुटे हुए हैं तो लाभ होगा, विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। बता दें कि इसमें अपने लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा मौज मस्ती करते नज़र आएँगे, उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय गुजारेंगे और उन्हें कुछ गिफ्ट स्वरूप दे सकते हैं भेंट में तोहफे। और दोस्तों, आप अपने जीवन साथी के साथ मधुर संबंध स्थापित करेंगे, उनके साथ बहुत ही अच्छे खूबसूरत संबंध रहेंगे, उनके साथ आपका समय अच्छे से गुजरेगा, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, हर एक कार्य क्षेत्र में लाभ होगा। दोस्तों, इन पाँच राशियों के पास माता लक्ष्मी जी आज रात के बाद खुद अपने कदम रखने वाली है इनके घर में। आज रात के बाद माँ लक्ष्मी जी अब इन पाँच राशियों की किस्मत को संवारने वाली है। इन पाँच राशियों के भाग को अब सातवें आसमान पर रहेगा, इनके भाग में इजाफा होगा, बंद किस्मत का ताला खुलेगा, क्योंकि माता लक्ष्मी कृपा इन पाँच राशियों के पास आज रात के बाद पड़ने वाली है। तो दोस्तों, कमेंट में लिखेगा जय महालक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय महालक्ष्मी।